हमने हाल ही में चीन में कोविड मामलों में भारी उछाल के बारे में एक वीडियो जारी किया था, जिससे हर तरफ अफरा तफरी मच गई है। खबर Viral हो गई है। शोध विशेषज्ञों के मुताबिक चीन की 140 करोड़ की आबादी में से 60 प्रतिशत अगले तीन महीने में कोरोना से संक्रमित होंगे, जिससे मामलों में उच्च वृद्धि होगी। उन्होंने ये भी बताया है कि चीन में बहुत सारी मौतें होंगी। चीन के Chongqing शहर के ट्विटर पर एक वीडियो में एक कोविड अस्पताल के आपातकालीन निगरानी कक्ष में मरीजों को तंग दिखाया गया है। मामलों की अधिक संख्या के कारण थके हुए Doctor थकावट की वजह से गिर गए। स्थिति बेकाबू होती जा रही है। Covid-19 फिर से खतरनाक गति से बढ़ रहा है। क्या इसका मतलब ये है कि चीन में बढ़ते मामलों का असर भारत पर पड़ेगा? खैर, मैं आपको बताता हूँ। CoronaVirus के कई प्रकार हैं, जिनमें से एक Omicron है और इसने कई लोगों को संक्रमित किया था। अब Omicron परिवार से कई सब वेरिएंट सामने आए हैं। B F point seven Omicron परिवार का अनुवांशिक रिश्तेदार है। भारत में Omicron सब वेरिएंट B F point seven के मामले पाए गए हैं। आश्चर्यजनक। बी एफ पॉइंट सेवन का पता दो महीने पहले अक्टूबर में गुजरात में चला था। मामला चीन में उछाल से पहले भारत में हुआ था। चौंका देने वाला। बी एफ पॉइंट सेवन के पहले मामले का पता गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर ने लगाया था। अब गुजरात से दो और मामले सामने आए हैं और एक मामला ओडिशा से है। कुल चार मामले हैं, एक पुराना और तीन हाल के। बी एफ पॉइंट सेवन, हे भगवान। Omicron उपभेद जैसे B A point two point seven five, B A point five, B Q point one और एक्स बी बी बाकी दुनिया में पाए गए हैं। इसी तरह ये मामले भारत और दुनिया भर में पाए जाते हैं। कितना चौंकाने वाला है ये। अब भारत में लोग बी एफ पॉइंट सेवन और अन्य सभी वेरिएंट को लेकर चिंतित हैं और सोच रहे हैं कि क्या भारत को कोविड संक्रमण की एक और लहर, लॉकडाउन, बेरोजगारी आदि का फिर से सामना करना पड़ेगा। भारत सरकार ने कहा है कि चिंता की कोई बात नहीं है।
चीन में उछाल का भारत पर बड़ा असर नहीं होगा। हालाँकि सरकार ने कहा है कि लोग वायरस के प्रसार को नियंत्रित करने में उनकी मदद कर सकते हैं। एक आसान काम करके, मास्क पहनकर, बस यही। मास्क के साथ साथ भीड़ भाड़ वाली जगहों और भीड़ भाड़ वाले आयोजन से भी बचें। सामाजिक दूरी बनाए रखें। एडवाइजरी के मुताबिक मास्क पहनने से स्थिति पर काबू पाया जा सकेगा। साथ ही स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को एक एडवाइजरी और गाइडलाइंस जारी की है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो यात्रा के लिए भारत के दक्षिण से उत्तर की ओर यात्रा कर रहे हैं। उन्हें कोरोना मामलों में उछाल के कारण अपनी यात्रा रोकने की सलाह दी गई है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ India के सीईओ आदार पूनावाला, जिन्होंने कोविड वैक्सीन का निर्माण किया था, ने कहा B F point seven variant को लेकर घबराने की कोई बात नहीं है। हम वैक्सीन का निर्माण कर रहे हैं। हमें भारत सरकार पर भरोसा करना जारी रखना चाहिए और चिंतित नहीं होना चाहिए। सरकार प्रसार को नियंत्रित करने के लिए सबसे अच्छा कर रही है। हमें मास्क पहनने और सामाजिक दूरी बनाए रखने की ज़रूरत है। हम सब भारत में Covid-19 मामलों की वृद्धि को रोकने में मदद करने के लिए जिम्मेदार हैं। आशा है कि यह हमें सुरक्षित रखेगा और घबराने की कोई बात नहीं।